हेलो दोस्तों, आप सभी के लिए मैं एक नई वीडियो लेकर आ गया हूँ। ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग है और जितने भी एग्ज़ाम हैं उसके लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चाहे SSC हो, यूपीएससी हो, jpsc हो, railway हो, इससे क्वेश्चन आना ही आना है। आपकी डिमांड पे मैं ये वीडियो लेकर आया हूँ। चलिए इस वीडियो में हम लोग आगे बढ़ते हैं। हम लोग इस वीडियो में international organisation के बारे में जानेंगे और ये भी जानेंगे कि उसका स्थापना कहाँ हुआ था, उसका हेडक्वार्टर कहाँ है और इसके साथ साथ इंडिया उसका मेंबर कंट्री है कि नहीं, इसके बारे में हम लोग पूरा डिटेल तरीके से जानेंगे। मैंने आपके लिए पीडीएफ भी तैयार कर दिया है, डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग वीडियो में आगे बढ़ते हैं। यहाँ से हम लोग शुरू करते हैं। यहाँ हम लोग देखेंगे लिस्ट ऑफ international organisation देखेंगे और उसका इंडिया मेंबर कंट्री है कि नहीं। चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला है AALCO, Asian African Legal Consultative Organisation, जिसका फॉर्मेशन 15 नवंबर 1956 में हुआ था। इसको एशियन लीगल के भी नाम से भी जाना जाता है। ये कंसल्टेटिव कमेटी थी। इसका फाउंडर मेंबर देख लीजिए, इसका फाउंडर मेंबर भी इंडिया है। इसके साथ इंडोनेशिया है, इराक है, जापान है, म्यांमार है, श्रीलंका है, इजिप्ट है, सीरिया है, ये सब देश हैं। और इस आल्को का हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको इसको ध्यान में रखिएगा। ये एडीबी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एशियन डेवलपमेंट बैंक। इसका 1966 में स्थापना हुआ था। इसका अभी इसके स्टार्टिंग के समय 31 मेंबर थे, अभी टोटल 68 मेंबर हैं। इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर है। अब इसका हेडक्वार्टर मनीला में है, जो कि फिलीपींस में है। यहाँ पे आपको एक और जीके का क्वेश्चन बता दे रहा हूँ, आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि जो इंटरनेशनल राइस का जो रिसर्च सेंटर है, जो सबसे बड़ा है, वो कहाँ पे है। आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। राइस रिसर्च सेंटर ध्यान में रखिएगा। अगला है अफ्रीकन डेवलपमेंट बैंक, जो वहाँ के कंट्री हैं उसके साथ साथ बाहर के भी कंट्री मेंबर हैं। इसका स्थापना 1964 में हुआ था। इसका हेडक्वार्टर आप देख लीजिए तुनिसिया में है। फिर यहाँ पे देख लीजिए ऑस्ट्रेलियन ग्रुप है। ऑस्ट्रेलियन ग्रुप का स्थापना 1985 में हुआ था। इसका टोटल मेंबर कंट्री है 48। इसको इंडिया 2018 में ज्वाइन किया था और इसका फर्स्ट मीटिंग ब्रुसेल में हुआ था, जो कि बेल्जियम का राजधानी है, 1989 में। इसको ध्यान में रखिएगा, हाल ही में इंडिया ज्वाइन किया है तो हो सकता है एग्जाम में आ सके। फिर एशियान है, बहुत इंपॉर्टेंट है। एशियान के बारे में एक मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। इसका स्थापना 1967 में हुआ था। इसका डायलॉग मेंबर है, और इसका हेडक्वार्टर जकार्ता इंडोनेशिया में है। एशियान के साथ इंडिया का फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है। इसमें इसमें वियतनाम, फिलीपींस, थाईलैंड ये सब कंट्री आते हैं और इनका अक्सर पंगा चाइना के साथ होते रहता है। इस जिस तरह से यूरोपियन यूनियन है उस तरह से एशियान भी धीरे धीरे डेवलप होते जा रहा है। ये काफ़ी रीजनल फोरम, ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग फोरम है। ये ये कंट्रीज आने वाले समय के मैन्युफैक्चरिंग हब अभी भी हैं और चाइना को तो कड़ी टक्कर देने वाले हैं। अगला हमारा है बिम्स्टेक, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है। इसका फुल फॉर्म है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. इसको जब सार्क्स अनसक्सेसफुल हो गया था, जिसका मेंबर कंट्री तालिबान, अभी का तालिबान और पाकिस्तान है, पाकिस्तान की वजह से सार्क अनसक्सेसफुल रहा, तो उसकी वजह से उसकी वजह से इंडिया को बिम्स्टेक बनाना बनाना पड़ा। इसमें जो इंडिया के जितने भी नेबर कंट्री हैं, एक दो छोड़कर सारे इसके मेंबर हैं। इसको उन्नीस सौ संतानवे में बनाया गया था। इसका फाउंडिंग मेंबर इंडिया है और इसका हेडक्वार्टर बांग्लादेश के राजधानी ढाका में है। अगला है बैंक ऑफ इंटरनेशनल सेटलमेंट, ये भी बहुत इम्पोर्टेंट है। तो इसको 1930 में फाउंड किया गया था। इसका रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया भी इसका मेंबर है और इसके साथ साथ इंडिया के रिजर्व बैंक के अलावा 60 और देशों के भी सेंट्रल बैंक इसके मेंबर है। इसका हेडक्वार्टर बासेल है, स्विट्जरलैंड। बासेल बासेल नॉर्म्स के नाम से भी आप जानते होंगे, जो कि बैंकिंग में बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला है ब्रिक्स, हाल ही में ब्रिक्स समिट हुआ था, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको तो याद ही रखिएगा। इसका 2006 में फाउंडेशन हो, इसको 2006 में स्थापना किया गया था, लेकिन जब स्थापना किया गया था उस समय साउथ अफ्रीका उसका मेंबर नहीं था। इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर है और इसका हेडक्वार्टर शंघाई चाइना में है। अगला है कॉमनवेल्थ ऑफ नेशन, ये 1931 में इसको बनाया गया था। इंडिया के साथ साथ तिरपन कंट्री और इसके मेंबर है। इसका हेडक्वार्टर इसका हेडक्वार्टर लंदन में है। ये उन देशों का ये उन देशों का ग्रुप है जिसपे एक समय पे यूके ने रूल किया था या ब्रिटेन ने रूल किया था। फिर है CERN, European organisation for nuclear research, उन्नीस सौ चौवन में इसका स्थापना किया गया था। इसका हेडक्वार्टर जेनेवा में है और इसका इंडिया एसोसिएट मेंबर है, एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। फिर है सीपी कोलंबो प्लान, 1950 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। हेडक्वार्टर इसका कोलंबो में है। इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर है, लेकिन एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। फिर है ईस्ट एशिया समिट, उन्नीस सौ 1950 में इसका में इसका स्थापना किया गया था। इसका हेडक्वार्टर श्रीलंका है। इंडिया भी इसका फाउंडिंग मेंबर है, लेकिन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। फाओ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये यूनाइट ये यूएन के यूनाइटेड नेशन के अंडर में आता है। इसको 1945 में स्थापना किया गया था और इसका हेडक्वार्टर रोम में है, जो कि इटली की राजधानी है। इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर में है और ये फाओ जो organisation है ये रिसर्च करता है एग्रीकल्चर पे और क्लाइमेट चेंज और क्लाइमेट चेंज की वजह से एग्रीकल्चर पे क्या प्रभाव पड़ेगा उसका रिसर्च करता है। फिर आने वाले समय में क्लाइमेट चेंज की वजह से जो फूड क्राइसिस होगा उसमें क्या-क्या चेंजेज होंगे उसके बारे में ये organisation रिसर्च करता है। फिर है जी फिफ्टीन, उन्नीस सौ नवासी में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। हेडक्वार्टर इसका जेनेवा में है, स्विट्जरलैंड। इसका फाउंडिंग मेंबर इंडिया है, लेकिन एग्जाम के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। जी ट्वेंटी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका हेडक्वार्टर कैनकम मैक्सिको में है। इसको उन्नीस सौ निन्यानवे में फाउंड किया गया था और इसका इंडिया फाउंडिंग मेंबर है। बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। जी सेवेंटी सेवन ये भी इंपॉर्टेंट है, इस्टेब्लिश इन उन्नीस सौ चौंसठ को इस्टेब्लिश किया गया था। हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क है और इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर है। ये जी सेवेंटी सेवन है, यूएन में ही इसको अलग से, यूएन के जितने देश है अलग से जी सेवेंटी सेवन फॉर्म किए थे ताकि यूएन में अपना कद बढ़ा सके। फिर यहाँ पे है इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी, बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, इसको भी याद रखिएगा। इसका इस्टेब्लिश उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था। हेडक्वार्टर इसका वियना में है, जो कि ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है। इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसका काम यह है कि जो न्यूक्लियर वेपन बन रहा है, कोई ऐसा देश नहीं ना बना रहा है जो कि आने वाले समय में दुनिया पे खतरा हो, जैसे ईरान पे इसका काफ़ी नज़र है और भी देशों पे न्यूक्लियर से रिलेटेड ये जांच पड़ताल करते रहता है। फिर है अगला हमारा है international bank for reconstruction and development. ये वर्ल्ड बैंक है, उसका एक पार्ट है। 1944 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। इसका हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में है। एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। वर्ल्ड बैंक के अंदर में सात organisation आते हैं, इसको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। और उसका इंडिया एक फाउंडिंग मेंबर भी था। आईसीयू है international civil international civil aviation organisation, ये भी इंपॉर्टेंट है। इसको 1944 में इस्टेब्लिश किया गया था। इसका हेडक्वार्टर मॉन्ट्रियल कनाडा में है। इन्वायरमेंट में पढ़ाई करते होंगे तो आपको मॉन्ट्रियल मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल के बारे में बताया गया होगा। इंडिया इसका इलेक्टेड मेंबर है। इंटरनेशनल चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स उन्नीस सौ उन्नीस सौ उन्नीस में इस्टेब्लिश किया गया था। पेरिस में इसका हेडक्वार्टर है, जो कि फ्रांस की राजधानी। इंडिया इसका मेंबर है। एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन, इसको 1950 में इस्टेब्लिश किया गया था। वॉशिंगटन इसका वॉशिंगटन इसका हेडक्वार्टर है और इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर है, लेकिन एग्जाम के लिए वैसा कोई इंपॉर्टेंट नहीं है।
इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी बहुत एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, हाल में ही ये बहुत ये न्यूज़ में है। ये एनर्जी से रिलेटेड रिसर्च करता है। अभी हाल में ही रिन्यूएबल एनर्जी पे अपना ये मैगजीन लॉन्च किया था। इसको 1974 में इस्टेब्लिश किया गया था। हेडक्वार्टर इसका पेरिस है, इंडिया इसका एसोसिएट मेंबर है। अगला हमारा है international fund for agriculture development, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको भी ध्यान में रखिएगा। 1977 में इसका इस्टेब्लिशमेंट हुआ था। हेडक्वार्टर इसका रोम में है और इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर है। अगला हमारा है इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन, ये भी इम्पोर्टेंट है। 1956 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। हमको लगता है शायद ये वर्ल्ड बैंक का भी पार्ट है। हेडक्वार्टर इसका वाशिंगटन में है, इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर है। ये भी इम्पोर्टेंट है, हाल में ही आप इसको इंटरनेशनल लेवल और लेबर organisation हाल में ही सुने होंगे, जब कोविड पूरी तरह से इंडिया में फैल चुका था तो कुछ राज्यों ने तो कुछ राज्यों ने आठ जगह आठ के जगह पे दस घंटा वर्किंग आवर बढ़ा दिए थे। तो इंटरनेशनल लेबर और तो इंटरनेशनल लेबर organisation ने उसको काफ़ी क्रिटिसाइज़ किया था। ये लेबर से रिलेटेड काम देखती है और लेबर के राइट के बारे में ये ज़्यादा बात करती है। इसको इस्टेब्लिश 1919 में किया था। इसका हेडक्वार्टर जेनेवा है, इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर है। आईएमएफ बहुत इंपॉर्टेंट, इसको तो रटा होना चाहिए। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इसको 1945 में इस्टेब्लिश किया गया था। हेडक्वार्टर इसका वॉशिंगटन है, इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर है। फिर है इंटरनेशनल मैरीटाइम organisation, यह भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 1948 में इसको फाउंड किया गया था। लंदन इसका हेडक्वार्टर है और इंडिया इसका इलेक्टेड मेंबर है। फिर है इंटरनेशनल मोबाइल सैटेलाइट organisation, 1999 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। इसका हेडक्वार्टर लंदन में है, ये भी इम्पोर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं और इंडिया उसका फाउंडिंग मेंबर है। इंटरपोल बहुत इंपॉर्टेंट है, इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस organisation, जो इंटरनेशनल लेवल पर जो क्राइम होता है उसका ये जांच पड़ताल करता है, इसको करता है। इसको इस्टेब्लिश 1923 में किया गया था। इसका हेडक्वार्टर लियोन फ्रांस में है। इंडिया इसका उन्नीस सौ उनचास से मेंबर है। अगला है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, बहुत इंपॉर्टेंट है। उन्नीस सौ चौरासी में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। हेडक्वार्टर इसका लुआसेन में है, जो कि स्विट्जरलैंड में है। इंडिया इसका मेंबर है। ये ओलंपिक से रिलेटेड काम देखती है, ओलंपिक कहाँ करवाना है, ओलंपिक में कौन-कौन स्पोर्ट्स को शामिल करना है, ओलंपिक में क्या-क्या नए-नए नियम बदलाव हो रहे हैं, ये सारी चीज़ ये आईओसी देखती है। अगला है international partnership for energy efficiency corporation, 2009 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। इसका हेडक्वार्टर पेरिस है, फ्रांस की राजधानी। इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर है। एग्जाम के लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। यह बहुत इंपॉर्टेंट है इंटरनेशनल organisation फॉर स्टैंडर्डाइजेशन। आप कोई भी प्रोडक्ट लेते होंगे तो उस पर तो बी I S और I S A को ट्रेडमार्क होता है। ये ये दिखाता है कि वो प्रोडक्ट जेन्यून है कि नहीं, शुद्ध है कि नहीं। इसको इस्टेब्लिश उन्नीस सौ सैंतालीस में किया गया था। जेनेवा में इसको इसका जेनेवा में इसका हेडक्वार्टर, इंडिया इसका मेंबर है।
फिर है I T S O international telecommunication satellite organisation इसको एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन जान लीजिए, इसको उन्नीस में इस्टेब्लिश किया गया था। हेडक्वार्टर इसका वाशिंगटन डीसी में है, इंडिया इसका मेंबर है। फिर है इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन, इसको अठारह में इस्टेब्लिश किया गया था, लेकिन एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। हेडक्वार्टर इसका जिनेवा स्विट्ज़रलैंड में है, इंडिया इसका एक्टिव मेंबर है, लेकिन एग्ज़ाम के लिए वैसा कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर आईटीयूसी है, international trade union confederation, the successor to to detail जानने का ज़रूरत नहीं है, लेकिन एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है। इंटरनेशनल ट्रेड यूनियन कॉन्फेडरेशन, इसको ध्यान में रखिएगा। इसको 2006 में इस्टेब्लिश किया गया था। इसका हेडक्वार्टर ब्रुसेल बेल्जियम ब्रुसेल बेल्जियम में है, इंडिया इसका मेंबर है। MTCR missile missile technology control regime, इसको तो भी याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, खास करके रसिया और यूएसए को लेकर इसका हमेशा बातचीत चलते रहता है। उन्नीस सौ सतासी में इसको इस्टेब्लिश किया गया था, हेडक्वार्टर इसका जापान में है, इंडिया इसका 2016 से मेंबर है। और एम टी सी आर से इंडिया भी इसको साइन किया है, जिससे क्या है कि मिसाइल टेक्नोलॉजी इंडिया किसी देश को एक्सपोर्ट कर सकता है। नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, इसको 1961 में इस्टेब्लिश किया गया था, हेडक्वार्टर इसका जकार्ता है, इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर है। इंडिया नैम के फॉरेन पॉलिसी को लेकर बहुत चर्चा में रहा है, तो इसको याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला हमारा है परमानेंट कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका एस्टेब्लिशमेंट अठारह सौ निन्यानवे में किया गया था। इसका राजधानी, इसका हेडक्वार्टर हेग में है, इंडिया इसका पार्ट है। अभी हाल में ही सुने होंगे केन एनर्जी के साथ इंडिया का जो भी मामला चल रहा था, वो पीसीए कोर्ट ने ही ऑर्डर दिया था केन एनर्जी को कि जो भी इंडिया का जो फॉरेन प्रॉपर्टी है उसको आप सीज कर सकते हैं, तो इसलिए ये न्यूज़ में है, तो एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है। फिर अगला है पैसिफिक आइलैंड फोरम, एग्जाम के लिए उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। इसको 1971 में इस्टेब्लिश किया गया था, हेडक्वार्टर इसका सुवा फिजी में है, इंडिया इसका पार्टनर है। अगला है सार्क, हम पहले ही डिस्कस किए थे कि सार्क की सार्क की फेलियर की वजह से इंडिया बिम्स्टेक को ज़्यादा तवज्जो दे रहा है। South Asia South Asian Association for Regional Cooperation इसका फुल फॉर्म है, इसको उन्नीस सौ पचासी में बनाया गया था। इसका राजधानी काठमांडू नेपाल में है, इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर है। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि सार्क बनाया गया था इंडिया को कंटेन करने के लिए, लेकिन इंडिया इसका मेंबर बन गया था और सार्क फिर बाद में सार्क को इंडिया ही लेकर आगे चल रहा है और भी लेकर और अभी भी लेकर आगे चलना चाह रहा है, लेकिन पाकिस्तान इसका सबसे बड़ा अड़ंगा लगाने वाला देश बन गया है।
अगला है South Asia Cooperative Environment Programme, इसको इस्टेब्लिश उन्नीस सौ बयासी में किया गया था। हेडक्वार्टर इसका कोलंबो, श्रीलंका की राजधानी। इंडिया इसका एक्टिव मेंबर है, लेकिन इसका कोई इंपॉर्टेंस अभी नहीं है। एससीओ बहुत इंपॉर्टेंट है, शंघाई कॉरपोरेशन organisation 1966 में इसको इस्टेब्लिश, उन्नीस सौ छियानवे में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। हेडक्वार्टर इसका बीजिंग, चाइना की राजधानी। इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर है। हाल में ही एक दो, दो तीन साल पहले इंडिया ज्वाइन किया है, इंडिया और पाकिस्तान दोनों ने। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन ये चाइना और रसिया सेंट्रिक है, लेकिन इंडिया इसको, लेकिन इंडिया इसको खास करके चाइना के साथ अपना बातचीत बढ़ाने के लिए ही यूज करता है। फिर है यूनाइटेड नेशन, बहुत इंपॉर्टेंट है। इस्टेब्लिश इसको अक्टूबर 1945 में किया गया था। हेडक्वार्टर इसका न्यूयॉर्क है। इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर है, इसको तो याद ही होगा आप सभी को। फिर है United Nation Programme for H I V AIDS, ये उन्नीस सौ चौरानवे में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। हेडक्वार्टर इसका न्यूयॉर्क में है। इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर है, लेकिन एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। यूनेस्को बहुत इंपॉर्टेंट है। हाल में ही इंडिया के अहमदाबाद को हेरिटेज सिटी में शामिल किया है। इसका, इसको इस्टेब्लिश 1946 में किया गया है। हेडक्वार्टर इसका लंदन में है। इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर है। बहुत इंपॉर्टेंट है यूनाइटेड यूनेस्को। अगला है डब्ल्यू एच ओ, बहुत इंपॉर्टेंट है। 1948 में इसको इस्टेब्लिश किया गया था। इसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर है। तो बस इतना ही था हमारा आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप सभी को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो ज़रूर चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। और आगे चल के किसी और भी और आगे चल के किसी और टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, मैं उस पर ज़रूर बना दूंगा। Thank you, have a nice day.